कि एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल यात्रादा टिप में नमस्कार दोस्तों मैं हूं आपका आप पहुंचे हैं कि देवी धुर्गा जी के मंदिर में जो की भिस्व प्रसिद्ध है और खुड़ा में इस्थित्ध है बैसे तो हम किसी भी टेंपिल में जाएंगे दर्सन करेंगे दर्सनकर कर ले निकाल जाएंगे लेकिन जब प्लग हमें उस टैंपिल के बारे में संपूर्ञ ज्यान ना हो जैसे कि कैसे बनाया, किनों ने बनाया, क्योँ बनाया, ये सब जानकारियां जब हमें मिल जाती हैं तो उस मंदर के दर्शन करने में एक अलग ही अनंद की अनुबूती होती है, इनी सभी चीजों की जानकारी के लिए आज हमारे साथ उपस्तित हैं श्री रोहित अग्रवाल जी जो की इस मंदर को ट्रस्ट संचालित करता है उसके सहयोजक है और बरत्मान में सभी कार इनी के द्वारा देखे जा रहे हैं पहले इनके पितासरी ने इस मंदर में काफी कुछ अपना योगदान दिया उनी की वज़े से इस मंदर का जिरोणदार हो पाया बाकी सारी जानकारी हम रोहित जी से प्राप्त करते हैं रोहित जी तो हमने इस मंदर को बनाने के लिए कैसे शुरुआती गई मेरे फादर डॉक्टर थे और 1990 में यह समीति की स्थाप्ना की गई थी नवदूर्गा समीति खुर्जा और तभी उन्हें सवपना आया था वो मातारानी के भक्त थे कि मातारानी नहीं से कहा था कि में खुर्जा में स्वेम इस्थापित होना चाहती है उसकी तैयारी को जिसके फाल सुरू नाइंटी में समीति बनाकर सारी प्रक्रिया आरम की गई और एक ऐसी मूर्थी की स्थाप्ना की प्रेड़ना मिली जिसमें देवी मा के नौ रू एक ही मूर्थी में दिखाई दे उसके लिए निउस्पेपर्स में एड़ दिया गया पूरे इंडिया मे वह सारे मूर्थी कार अपने मॉडल्स बना के लाए और उसमें से एक मॉडल पास हुआ लखनो के मूर्थी कार थे सुनील कुमार प्रजय पती उस मॉडल को फाइनल करके फिर मूर्थी बनाई गई नाइंटी टू में मंदिल का निर्माण परारम हुआ था और नाइंटी- पुर्जावाली माता के नाम से इस मंदिर को जाना जाता है इसके पीछे भी कुछ जी बिल्कुल जब मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा महसब बनाया गया था तो लगभग 15-20 दिन को कारेकरम चला था उसमें हुआ था सहस्त्र चंडी महायक उस दौरान बहुत इंडिया के ल मूर्थी प्रतिष्ठा के कारेकरम में उपस्ते दूए थे और उन्हों नहीं मंदिर के परांगण में बैठके गोशणा की थी कि मैं देख पा रहा हूं कि आने वाली समय में ये नगर ये मंदिर खुर्जा वाली महिया के नाम से जाना जाए तो जो शंक्राजार जी के श् कि माता जी की जो मूर्थी है वो फर्स्ट फ्लोर पर प्रतिष्चित है तो ये कैसे नीचे किसी सीज पर टिकी हुई है या उपर ही बनाई गई है मंदि इनका मूर्थी का बजन लगवक इतना है तो उसके बारे में कुछ आप जानकारी देपा है इसमें जो मुख्य मूर् जिनकी गहराई जमीन के अंदर भी 15 फुट है 15-15 फुट के वो प्ला रहे हैं जो जमीन में अंदर है और पूरी मूर्थी का बजन साड़े चार तल है इसमें माता रामी के मुख्य मूर्थी का बजन धाइटन और उनके पूरे सिंगहसन का सबकुछ वजन मेला के साड़े यह जो मूर्थी है इसकी विशेष्टा में आपको बता दू छतरपुर मंदर दिल्ली में शिरी बावा नाकपाल जी जी थे उनके देख रेक में इस मूर्थी का निर्माण हुआ था उस उन्होंने ही इस मूर्थी की पूरी व्याख्या करी थी हमारी खुर्जा में जो मात पंचायत के रूप में स्थापित है इसमें मातारानी सिद्धी दात्री जी के रूप में कमल पर विराजमान है और अठारा भुजाये हैं उनकी नौ वाहन है जिसमें एक वहन तो कमल है और आट वाहन उनका रत खीच रहे उन आटो वहनों की लगाम गणिजी ने अपने हा विष्व में कहीं और अपलब्द नहीं है हमने तो देखा नहीं है मा के नौ रूप इसमें विराजमान और जो प्रकीमा मा की बनाई हुए बहुत ही अद्भूध है और एक चीज माने और विसेज देखी अभी आप में रूट पे देखते हो तो माता जी की मूर्ती में यह मंदिर के निर्माल के समें पिताजी की इच्छा थी के दर्शन नीचे से हो जो लोग ऐसे है तो इतनी सीडी चड़की मंदिर बना समस्य आई जो लोग विकलान गोंगे अपाही जोंगे वो इतनी ऊपर कैसे आई यह इस मंदिर की अद्भूध चीज है जो वो बनाया म में गेट आप देखेंगे मूर्ती और में गेट का इस तरीके सेटिल्मेंट किया गया था कि नीचे से दर्शन हो जाते है वही चीज मैंने कल देखी कि एकदम माता का एकदम से अधुत परतिमा दिखाई दे रही है तो यह जो मूर्ती बनाने के लिए जिस मैट्रियल का इ दूंगे मातारानी के छेहरे पर सो ना चंडा होगा है तो दर यह जो अब तीन साल का समय बता रहा है मंदिन नर्वान के लिए मूर्ती तो और उससे पहले बना करके तैयार की गई भी माइंटी 2 में शुरू हो गया था मूर्ती की बाक्चिस शुरू हो गई थी और लगव तो जो माता जी के बस्त्रों में भी काफी कपडा लगता होगा विलकुल लगबक 40 से 45 मिटर कपडा मता राने की पुषाट में लगता है और यह पुषार्ट साल में कब कब बदली जाती है यह हर मही मिने में अस्टमी अवामस्य और पूरण माशिक बदली जाती है नवरात्री हों में प्रतिजिन बनलती है तो नवरात्री में कुछ विसेसाय जन ज होता है प्रते दिन मंद्र पे लाखो सध्धालों आते है और कारेकरमब में प्रते दिन छच्थ बन महव लगते है हमारें विशेश पूजा होती है कुझे पूजन उसमें पहले दिन दो वर्ष की करें पूजन किया जाता यह ऑर बब लॉप के और उनकी और बोद की जाती और नौम 10 semis उन सारी करनियाओं को बुलाया गयाता है उनको भोग लगा के उनको भेट देके और उनको बेडा करके नवरात्य कारेकरम संपन करा है अच्छा सार्दियों मन्तिय जैसे भक लोग आना चाहते हैं मंदिर विजिट करना चाहें तो मंदिर की ऑपन लुनी की टाइमिंग क्या क तो यह जो दिन में कुछ विसेष पूजाएं की जाती हैं क्या जी जी प्रते दिन पूरे दिन एक पूजा का शेडियूल है लिए कुछ में पूजा होती है दुरोगा शब्षती का पार्ट प्रते दिन जरूर होता है तो कितने बजे वो पंड़ी करते हैं तो फैर मंदर खुलने के बाद संध्याकाल में चाहिए उसके बाद दौनों संध्यारती होती है तो रात में साले साथ बजे राजभोग आरती होती है और रात को साड़े आठ बजे शेहन आरती होती है तो जो मंदिल का ग्राउंड फ्लोर है उसमें एक हनुवान जी की काफी आकर्सक मूर्ती मैंने देखी उसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे मंदेल की मुखे मूर्ती के स्थापना हुई थी उनने सो पच्यांड़ में और वहे विग्रे है उसका नाम है शीरी राम लखन सीतामन बशिया उनकी स्थापना हुई थी सन दो जार्व दो जार्व पूजय खपड़िया बाबा के जो शिश्य हैं शीरी हरियर बाबा जी उ उसके बाद इस मूर्ती की स्थापना हुई थी इस मूर्ती की मुख्यविशिष्टा यह है कि हास से आपने देखा हुआ अगा लोगवाल राम राम की पुस्तके लिखते हैं तो इसमें हनमान जी की मूर्ती के अंदर वो लगबक सवा करोड मंक्र लिखे हुए रखे हुए उन लोगों से कहा गया था कि जिन्होंने राम राम की पुस्तके लिखी हुई है वो ले आए और उन पुस्तकों को जब इस मूर्ती के निर्मार रोणादा का हनमान जी के अंदर रखे हुए है पूरे विग्रे का नाम है राम लखन सितामन बसिया इसमें वूस्चित्र का दर्शन है जिसमें हनमान जी अपना सीना चीर के दिखा रहे हैं कि उनके हरवे में राम राम लखनो सिता जी बहुत ही आकर्शक मूर्ती है जी बहुत आकर्शक है बहुत बिशाल है और उसी के बराबर में एक दूसरा विग्रे है जिसे हम कहते हैं जुगल-जोडी सरकार बागवान शीरिकिष्ण और रादा जी का आपने स्वरूब बाके बिहारी जी में देखा है जी बिल्कु इसमें दोनों एक ही मूर्ती में है लेकिन वो दिखता बहुत कम लोगों हमारे यां साफ तोर पे देखा देता है अरदनारिश्वर के रूप में वह मूर्ती है देखताओं के दर्सन एक ही जिखाय हो जाते हैं अब जाते हैं अब कीमती समय हमें दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तो अभी हम आपको सारा टैंपल विजिट कराएं जितनी भी जानकारी हमने आभी आपको दिया है वह समपूर जानकारी हम आपको दिखाने वाले हैं बस आपको करना है एक काम आप बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में आनते तक ताकि कोई महतपूर जानकारी आप से मिस ना हो जाए मंदिर की चारों और आठ फूट चौड़ी परिक्रिमा बनी हुई है 108 परिक्रिमा की किलोमीटर में लंबाई गोवर्धन की परिक्रिमा की वरावर लगबग 22 किलोमीटर बैठ थी है यह अपने आप में एक बहुत सुन्दर सयोग बन गया है इस मंदिर की यह भी मानिता है कि जो भी स्रधालू इस मंदिर की 108 परिक्रिमा करता है तो उसकी सभी मुरादे मातारानी पूरी करती है देखिए लगाया जा रहा है रादे कृष्णा जी को भोग और कितनी सुन्दर परिक्रिमा रादे कृष्णा जी की बनी हुई है आईए दोस्तों अब चलते हैं मंदर के बेसमेंट एरिया में चलके देखते हैं कि वहाँ क्या-क्या चीजे बनी हुई हैं यह देखिए नवग्रह, दस महाविद्याएं अश्ट सिद्ध नवनिधी, सोडस मात्रका, सप्त गंगा सप्तरशी सप्त दीप, अठारे पुराण, एका दस रूद्र, पचास छेतरपाल और भहरव यहां बने हुए हैं योगमाया को भी साथ में बनाया गया है, मंदर की दीवार पे हर हर महादेव हर जिगए लिखा हुआ है जो भक्त यहां आते हैं मुरादे मांगते हैं तो उसके लिए चुनिया भी बनी हुई हैं और यह है भोले नात की प्रतिमा सिवलिंग के रूप में बिद्धवान देखिए जो भक्त यहां आते हैं मुरादे मांगते हैं तो वो यहां अपनी मुराद के रूप में चुनिया बान देते हैं सामने आप देख रहे हैं मातारानी का सयनकक्ष यह है मातारानी का सयनकक्ष और अब हम आगे बढ़ते हैं चलते हैं बाइंतरब यह है स्री राम लखन सीता मन बसिया की प्रतिमा जिसका जिक्र रोहिद अगरवाल जी ने किया था सामने बैठे हुए हैं भक्त और कर रहे हैं हरे राम हरे कृष्ण का जाप यह है हन्वान जी की प्रतिमा जिसके अंदर बने हुए हैं राम लक्षमन और सीता जी साथ ही बनी हुई है जुगल के सोर जी की प्रतिमा और यह है वह है इस्सा है जिसके लिए हम कह रहे थे यहां पर सायद ही कोई ऐसा देवी देपता हो जिसकी प्रतिमा ना बनाई गई हो तो दोस्तों आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और कमेंट करके मुझे कमे क्या कोई ऐसा देवी देपता बचा हुआ है जिसकी प्रतिमा इस टेंपिल में ना बनाई गई हो मैं आपके कमेंट का बे सब्सक्री से करूँगा इंतजार दोस्तों इस टेंपिल के बारे में मैं और एक विसेश बात आपको बताना चाहूँगा इस टेंपिल के ट्रस्ट ने खोर्जा वाली मैया की रसोई नाम से एक योजना शुरू की है इस योजना के तहट गरीब और जरूरत मंदों को मात्र पांच रुपए में भोजन खिलाया जाता है जो कि मुझको बहुत एक अच्छा इस टेंपिल का इनिसेटिव लगा दोस्तों आप देखते रहिए वीडियो और देखते रहिए इस सेक्षन को ध्यान से कि कौन-कौन से देवी देपता यहां पे स्थापित किये गए हैं और कौन से देवी देपता बचे हुए हैं जो कि यहां पे नहीं हैं आप मुझे कमेंट सेक्षिन में जाके जरूर बताईएगा दोस्तों आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे यह भी कमेंट करके बताईएगा दोस्तों चैनल पे अगर आप नए हैं तो कर लीजेगा सब्सक्राइब वीडियो को कर दीजेगा लाइक और सेयर अकर आपको अच्छी लगती है तो और इस टेंपल के बारे में जाते जादा लोगों को बताईएगा ताकि वो भविस्व में कभी खुर्जा की तरफ आते हैं तो इस टेंपल को भविस्व में विजिट कर सकें अगर आप ये टेंपल विजिट कर चुके हैं तो आप अपने एक्सपरियंसेस मेरे साथ सेयर भी कर सकते हैं आप इंस्ट्राग्राम या फेस्बूक या फिर यूट्यूब कमेंट फ्लाक्स में अपने कुश्चेंस भी हमसे पूछ सकते हैं तो दोस्तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही जल्द ही मिलेंगे किसी नई जिगाए और नए वीडियो के साथ अभी आप मुझे दीजिये इजाज़त अभी के लिए आपके हश्ट का आपको नमस्कार कीमती समय निकालकर वीडियो को अंते तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यबाद नमस्कार